FL Studio के अंदर हम Samples को कैसे Add कर सकते हैं जिससे हम एक नया रिदम बना सकें। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो FL Studio के अंदर मैंने कई सारे पैक डाल रखे हैं। इसके अंदर ढोलक तबला लूप्स का यहाँ पे मिल जाता है पूरा का पूरा पैक, Kick आपको मिल जाते हैं, हिप हॉप बीट मिल जाता है। यानी कि बहुत सारे Samples मैंने FL Studio के अंदर यूज किए हैं जिसकी मदद से हम कोई भी एक नया बीट तैयार कर सकते हैं। अब हम थर्ड पार्टी जो Samples हैं हमारे पास जो बाहर पड़े हुए हैं उनको हम FL Studio के अंदर कैसे Add करेंगे। जैसे कि ब्रेक मैंने Add किया है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये ब्रेक है, ये लगभग यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे ब्रेक लूप्स हैं। अगर आप इनको डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे telegram group में ज्वाइन हो जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब इस Samples पैक को हम इसके अंदर कैसे डालेंगे, दो तरीके हैं। तो सबसे फर्स्ट तरीका है ऐसे पकड़ करके यहाँ पे, जैसे कि मैंने दूसरा वाला भी नहीं डाला है, इसको पकड़ करके ऐसे यहाँ पे रख दो और यहाँ पे आ जाएगा, ये यहाँ पे आ चुका है। दूसरा तरीका क्या है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये जो कॉर्नर दिख रहा है एरो का, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे कॉन्फ़िगर एक्स्ट्रा फोल्डर्स का यहाँ पे एक लिख के आ जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। फिर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जो फोल्डर बने हुए हैं देख सकते हो, किसी एक फोल्डर के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ से जो भी आपने फोल्डर में रखा होगा अदर लूप्स, जैसे कि मैंने FL Studio को डाल रखा है, यहाँ पे देख सकते हो ये FL Studio starter pack है, ये मैंने डाल रखा है। अब मैं यहाँ पे Add करूँगा ये ऊपर वाला सिमेटिक्स डब स्टेप स्टार्टर पैक, जिसके अंदर ड्रम्स हैं, वन साइड Samples हैं और लूप्स हैं यहाँ पे सिंध के। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करके यहाँ से जैसे ही ओके करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आ चुका है, ये FL Studio के ऊपर यहाँ पे आ चुका है इस तरीके से। ये इस तरीके से Samples आ चुके हैं। यानी कि आप अपने FL Studio के अंदर जो Samples हैं, dholak tabla kick, hip hop beat, snare, claps, उन सबको आप FL Studio के अंदर Add कर सकते हो। मैंने दो तरीके बताए हैं, दोनों तरीकों का आप यूज कर सकते हो। I hope दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ने के लिए इस चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएगा।